गुल मॉर्णिंग टॉल अपियो दीसी जिनसार अमद फ्रॉम सेंट जूसिप स्कूल महराज गज ये विडियो क्लास पॉर के लिए है जिसमें आज हम लोग मल्टिपिकेशन पढ़ेंगे लेकिन मल्टिपिकेशन पढ़ने से पहले सबसे पहले आप लोग को 2 से लेके 10 तक टेबल याद कर लेना है तब ही हम लोग मल्टिपिकेशन बना सकते हैं और इसमें पहले जो चाप्टर हमारा दिया गया है इसमें हमें पहले multiplication ही सिखना है multiply सिखना है कैसे multiply करेंगे और फिर इसको याद करना है ठीक है तो हम इसको बताने वाले हैं जैसे की exercise हमारा आज 3A स्टार्ट हो रहा है ठीक है तो आप लोग अपने बुक्स को इसको complete करिए सबसे पहले हम लोग आते हैं यह हमारा 2 का multiplication है तो 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 2 3 जा 6 2 4 जा 8 2 5 जा 10 2 6 जा 12 2 7 जा 14 2 8 जा 16 2 9 जा 18 2 10 जा 20 इस तरह से 2 का complete होगा हमारा टेवर अब 3 का 3 1 जा 3 3 2 जा 6 3 3 जा 9 3 4 जा 12 3 5 जा 15 3 6 जा 18 3 7 जा 21 3 8 जा 24 3 9 जा 27 3 10 जा 30 3 का भी complete अब 4 का लिखना 4 1 जा 4 4 2 जा 8 4 3 जा 12 4 4 जा 16 4 5 जा 20 4 6 जा 24 4 7 जा 28 4 8 जा 32 4 9 जा 36 4 10 जा 40 यह भी हमारा complete हो गया अब हमें टेवर लिखना है 5 का कितना का 5 का तो 5 जा 5 5 2 जा 10 5 3 जा 15 5 4 जा 20 5 5 जा 25 5 6 जा 30 5 7 जा 35 5 8 जा 40 5 9 जा 45 5 10 जा 50 तो हमारा 5 का भी complete हो गया है ठीक है अब आते हैं 6 का तो 6 1 जा 6 6 2 जा 12 6 3 जा 18 6 4 जा 24 6 5 जा 30 6 6 जा 36 6 7 जा 42 6 8 जा 48 6 9 जा 54 6 10 जा 60 तो हमारा 6 का भी complete हो गया अब इसी परकार से हमें 7 का complete करना है तो 7 1 जा 7 7 2 जा 14 7 3 जा 21 7 4 जा 28 7 5 जा 35 7 6 जा 42 7 7 जा 49 7 8 जा 56 7 9 जा 63 7 10 जा 70 तो हमारा 7 का टेबल complete हो गया यानि यह जो पहला हमारा exercise है यानि page number A 45 इसमें multiplication है यानि 2 से लेके हमें 7 तक टेबल याद कर रहेना है कल 3 हम लोग पढ़ेंगे यानि 8 9 और 10 का टेबल इसको बताएंगी इसके बाज़ों भी question होगा उसको solve कराएंगे तो इस chapter में इतना है यानि आप लोगो को करना क्या है तो सबसे पहले यहाँ पे 2 से लेके 10 तक complete करना है टेबल याद करना है और आगे हम लोग next वीडियो में अगला exercise complete करेंगे लेकिन इसमें छूटा हुआ है कौन कौन तो हमारा 8 9 और 10 का टेबल तो इसको complete कराएंगे पहले लेकिन सबसे पहले आप लोग इसको याद जरूर कर लिजेगा ठीक है क्योंकि multiplication बनाने में आप लोग को बहुत ही आसानी होगी जब तक आप लोग टेबल याद नहीं करिएगा एक भी multiplication नहीं बन पाएगा तो ज़्यादा नहीं है तो से लेकिन तक ही टेबल याद करना है जिसको याद कर लिजेगा और ये हमारा page number 45 इसको complete कीजेगा अपने अपने books में Thank you, take care, have a nice day